Hi everyone, this is Pawan Sharma. Last session में निफ्टी ने वॉलेटिलिटी तो काफी दिखाया। अगर इसको आप फाइव मिनट टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो एक गैप डाउन ओपनिंग, उसके बाद एक रिकवरी, फिर से एक फॉल, और उसके बाद में अगर रिकवरी की बात करें फ्रॉम बॉटम से लेकर टॉप तक 130 पॉइंट का रिकवरी लगभग, और फिर से ऊपर से चेक करते हैं तो I can see here that again 70 point का फॉल आया है। अब सवाल ये आता है कि अगली मूवमेंट हमारे लिए क्या रहेगी, क्या एक्चुअल में कोई स्कोप बचा है फर्दर मूव का या नहीं। उसके लिए आपको निफ्टी को वीकली टाइम फ्रेम पर लेकर आना पड़ेगा और यहां पर आपको कुछ पॉइंट समझने पड़ेंगे, पहले वो समझिएगा। पहला पॉइंट ये है कि अगर निफ्टी के लास्ट कैंडल को चेक करेंगे तो ये एक बुलिश कैंडल है, ठीक है। मैं कुछ पॉइंट्स आपके लिए लिख के रखे हैं, let me just point देता हूं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो लास्ट कैंडल हमारा बुलिश पॉइंट है। दूसरा, मैंने एक मूविंग एवरेज लगाया है, ये मूविंग एवरेज है 20 WMA। 20 WMA क्या होता है? वीकली मूविंग एवरेज। ये प्लेस किया गया है सेवनटीन और सॉरी नाइनटीन थ्री एटी सेवन के अराउंड, और ये इस टाइम पे क्रूशियल सपोर्ट है, क्रूशियल सपोर्ट। तो ये हो गया नीचे की तरफ। इसीलिए आपको याद होगा हम कुछ टाइम पहले 19400 की बात कर रहे थे कि 19400 के नीचे स्टॉक वीक हो जाएगा, या मैं कहूंगा निफ्टी वीक हो जाएगा, तो आपको सब्सटैंशियल फॉल देखने को मिलेगा, बट लगातार उसी को होल्ड किया जा रहा है। उसके बाद में ये हो गया point number two. Point number three की बात करें, विक्स। विक्स अभी ट्रेड कर रहा है 10.62, जो ऑलमोस्ट लो लेवल पे है। अगर इतना ज्यादा लो है और मार्केट अभी वहीं पे ट्रेड कर रहा है तो आप कह सकते हैं कि नॉट बिग मूवमेंट येट, ठीक है। तो ज्यादा ऊपर की तरफ मूवमेंट अभी आपको नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि विक्स ऑलरेडी काफी लो चल रहा है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं रेसिस्टेंस के बारे में, तो पहला तो ये सपोर्ट आ गया। रेसिस्टेंस की बात करें तो 19880 एक रेसिस्टेंस है, 19950 दूसरा रेसिस्टेंस है, और वो भी अच्छा खासा रेसिस्टेंस है। तो ये मार्केट को अप नहीं जाने देंगे, राइट। सो अभी कहां क्लोजिंग है? अभी क्लोजिंग है सेवन फिफ्टी वन का। तो आपके लिए यहां से 100 पॉइंट ऊपर और उसके बाद में फिर अनदर I would say 70 point, तो 170 200 पॉइंट के अराउंड आपको राइज देखने को मिल सकता है, जिसमें दो हर्डल है, दैट इज 19880 और 19550। उसके अलावा हम क्या करेंगे, uh, यहां पर एक और चीज है, वो है आरएसआई। आरएसआई अभी स्टैंड कर रहा है 62.33। आप जानते भी हैं जब हम आरएसआई प्लॉट करते हैं तो 60-40 का स्टांस लेकर चलते हैं। कोई भी मूवमेंट 60 के ऊपर ही हम एग्जीक्यूट करते हैं, which means 60 के ऊपर ब्रेकआउट होने के बाद ही हम बुलिश मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं। तो यहां पर थोड़ा सा बुलिश है, बट फिर भी इसको आप न्यूट्रल बोलेंगे कि अभी न्यूट्रल ही है। एमएसीडी की बात करें, अभी ये बियरिश मोड में है, ठीक है। और सबको मिला के, सबको मिला के no big move in next week. और अगर no big move in next week है तो क्या रहेगा आपका? वॉलेटाइल। लेकिन अभी ज्यादा इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि विक्स की वैल्यू सिर्फ 10.62 है, प्लस रेंज बाउंड मूवमेंट चलेगी। तो फिलहाल के लिए अब ये मूवमेंट रहेगी हमारी जो आने वाला पूरा वीक है। तो अब हमें इस एंटायर इंफॉर्मेशन को अगर इंट्राडे में कन्वर्ट करना है तो हम कैसे करेंगे, चलिए बात करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहला काम तो यार सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, तभी वीडियो में आगे बढ़िएगा। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आ सके। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल हैं जिसमें हमारे ऐप का, आप हमारा app Voodoo online, Voodoo trading online download कर सकते हैं एंड्रॉयड और प्ले स्टोर से to join our membership along with our courses, और कुछ डीमैट्स अकाउंट के लिंक है उनको भी आप यूज कर सकते हैं। चलिए आगे, और वीडियो को पसंद आता है कंटेंट तो लाइक करके जरूर मुझे सपोर्ट कीजिएगा, कंजूसी ना करें उसके बाद में। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो भी लेवल में डिस्कस कर रहे हैं ये बाय सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। In case you are taking any trade on my recommendation you must consult with financial advisor before taking those. चलिए बात करते हैं। मैं 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ गया हूं। यहां पर अगर आप चेक करेंगे तो हम एक दो काम करते हैं। पहला तो यहां से एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ये जाएगा, ठीक है, and this is coming around 19। अ, अभी, अ, क्लोजिंग कहां पर है? क्लोजिंग है 751 का, 19 751। तो पहली बात तो स्लो स्टार्ट होगा हमारा जो नेक्स्ट वीक है उसका जो स्टार्ट है वो सॉफ्ट रहेगा, स्लो रहेगा। ये एक ब्रेकआउट है, this is coming around 19780, 19780। इसके ऊपर जाने के बाद में आपको बाय मिलेगा। कंडीशन ये होगा कि एक बार उसको सपोर्ट मिल जाए तो ज्यादा अच्छा होता। सपोर्ट का मतलब होता है कि आपके स्टॉप लॉसेस छोटे हो जाते हैं और एक डबल कंफर्मेशन आपको मिल जाता है। तो ये तो हो गया आपका फर्स्ट, जहां पर आप कह सकते हैं कि दैट अब बाय will come. दूसरा यहां देखिएगा, ये इधर का लेवल, इसको अगर आप ऐसे करेंगे ये इधर का level, and this is coming around 19720 से लेकर 700। ये लेवल अगर नीचे की तरफ ब्रीच हो जाता है तो आप यहां पर कंफर्टेबली सेल कर पाएंगे। अब हम सेल ऑन राइज या सेल बाय ऑन डिप की बात क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि मूवमेंट हमारा स्लो रहेगा, स्टार्ट जो है कोई मेजर गैप अप या मेजर गैप डाउन की उम्मीद नहीं है, तो हम ये भी नहीं कह सकते कि इस टाइम पे सेल ऑन राइज आप करेंगे। और वैसे भी नाइनटीन एट एटी के आसपास पहला रेसिस्टेंस मिलेगा, तब तक आप वैसे भी सेफ हैं। इतना ऊपर जाने के बाद में you never know कि मार्केट नीचे आएगी या नहीं आएगी, इसीलिए हम लेवल्स के साथ स्टिक करेंगे और अपने जैसे हमारे टारगेट्स अचीव हो जाते हैं उनके साथ अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। तो ये रहेगा हमारा निफ्टी के लिए। बात करते हैं Banknifty के बारे में। Banknifty की जो करंट क्लोजिंग है दैट इज 44,287। अब यहां पर आप देखेंगे ये हमारे पास ये वाला पार्ट आता है, ये आ रहा है 44,350, तो ये हमारे लिए बाय बनेगा। यहां पर एक चीज मैं आपको नोट करना चाहूंगा, अ, अगर आप बात करते हैं, let me just, sector wise, तो सेक्टर वाइज अगले वीक में जो हमारे पास सेक्टर रहेंगे उसमें रियलिटी और फार्मा ये राइज के लिए रेडी हैं। और अगर हम बात करें सॉफ्ट जो प्रॉफिट बुकिंग पे जा सकते हैं वो है पीएसयू और पीएससी। तो क्यों मैंने यहां पर इस पॉइंट को नोट किया, बिकॉज पीएसयू हमारे बैंकिंग सिस्टम का पार्ट है, तो इसके लिए हम इसको यहां पर डिस्कस कर रहे हैं। अब नीचे देखेंगे, देखिए बार बार यहां पर चेक करेंगे, ये आपके आ जाएगा 44,200 का, तो इसके नीचे आपका सेल बनेगा। और ध्यान रखिएगा पीएसयू पे अगर आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले तो आप यहां पर 350 के ब्रेक होने के बाद भी सेल ऑन राइज कर सकते हैं कंफर्टेबली, आराम से। आपको कुछ नहीं तो डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का फॉल आराम से मिल जाएगा 350 के ऊपर। और अगर फ्लैट ओपनिंग होती है और नीचे गिरता है तो उसके बेसिस पे आप 44,200 के ब्रेक होने के बाद सेल कर पाएंगे। और पीएसयू बैंक्स में आप कंफर्टेबली जितने भी हमारे ट्रेड्स बनते हैं, दो तीन स्टॉक ही तो हैं, उनमें आराम से आप अपनी प्रॉफिट बुकिंग सपोर्ट ब्रेक होने के बाद ले सकते हैं। So that's for bank Nifty. बात करते हैं financial nifty के बारे में। देखिए ये चीज है, यहां पर अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट जहां से उसने लो बनाया था उसी के आसपास आके क्लोज हुआ है। हमारी करंट क्लोजिंग कहां पर है? हमारी करंट क्लोजिंग है, अ, nineteen eight twenty seven, nineteen eight twenty seven का। अब ये हमारे पास क्या है, ये है आपका, अ, 19,790, ठीक है, ये आपका बन जाएगा सेल। इनफैक्ट यहीं से आपका बाय भी बन रहा है, तो मतलब आप अगर कुछ डिप करता है तो 19,800 के अराउंड वापस आके अगर राइज करता है तो यहां पर बाय ऑन डिप कर सकते हैं आप financial nifty के अंदर। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो ये आपको मिलेगा, दिस इज 19,850। थोड़ा सा और, अ, पेशेंस रख लेंगे तो ये लाइन जो हमने बहुत पहले ड्रॉ किया था, जो लगातार सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, इसके ब्रेक होने के बाद में यहां तो आपको फिर 870 मिल जाएगा। तो दोनों में से जो भी लेवल आपको पहले मिले उसके बेसिस पे आप अपना बाय कर लीजिएगा। वैसे एक बार उसको, अ, ब्रेक होने के बाद में उसी लेवल को सपोर्ट ले, हो सकता है 850 पे सपोर्ट मिल जाए तो वहां से भी आप कंफर्टेबली बाय कर पाएंगे। वहां नहीं मिलता, भागता चला गया तो 870 पे आपको डेफिनेटली बाय मिलेगा, तो उसको देखते हुए आप यहां पर बाय कर पाएंगे। सो ये रहेगा हमारा financial nifty के लिए। स्टॉक सिलेक्शन में हमारा पहला पिक रहेगा इप्का लैब। जैसे अभी आपने बताया कि फार्मा सेक्टर थोड़ा सा अच्छा राइज करेगा, इप्का लैब के साथ साथ में आप चाहें तो लुपिन और आप, अ, और फार्मा को भी ऐड कर सकते हैं। यहां पर अगर देखेंगे तो ये कुछ आपका ऐसा नजर आएगा एंड दिस इज अराउंड, uh, 19.6, इसका जो हाई कितना है सिक्स थर्टी, नाइन सिक्स थ्री, तो 964 के ऊपर, 964 के ऊपर आपका बाय बनेगा। और अगर नीचे गिरता है तो आई वुड से 954 को ब्रेक होने के बाद में आपका इंट्राडे सेल बनेगा। और थोड़ा सा और वेट करना चाहेंगे तो आई वुड से 950 ठीक रहेगा, क्योंकि ये एक जो है मीडियम टर्म सपोर्ट भी अवेलेबल है इप्का लैब के अंदर। उसके बाद हमारे पास में अगला स्टॉक रहेगा दैट वुड बी, uh, गुजरात गैस। गुजरात गैस देखिएगा, स्टॉक ने फॉल किया है, फॉल करने के बाद में लगातार बाउंस कर रहा है, थोड़ा सा राइज करने की कोशिश कर रहा है, और आज जो बनाया उसने 429 का, सो लेट्स कीप इट 429 या मैं 430 ठीक रहेगा। 430 को ब्रेक होने के बाद में यहाँ पर एक अच्छा बाय दिख रहा है, नीचे गिरता है तो 424 के ब्रेक होने के बाद में यहाँ पर ये लेवल भी ब्रेक हो जाएगा, तो आपका सेल भी निकल के आ रहा है गुजरात गैस के अंदर। तो ये जो हमारा ऐसे और ये ऐसे बनेगा, so that will be Gujarat gas. उसके बाद अगला स्टॉक रहेगा बर्जर पेंट में। तो अगर देखेंगे तो ऑलमोस्ट सेम पैटर्न है, एक बड़ा फॉल, उसके बाद में रिकवर करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके अगर हम देखेंगे so it will be something like that. तो यहाँ पर आपका हाई कितने का बनाया है, पहले तो ये देखें लास्ट कैंडल का हाई कितना है, five seventy two, five sixty eight, I think ये ठीक रहेगा, 572 ठीक है। तो 572 का बाय और 564 का सेल यहाँ पर निकल के आ रहा है, ये ऐसे, या फिर अगर आप देखेंगे इसको ऐसे, तो ये नीचे की तरफ आपका सेल बनेगा, ठीक है। तो ये रहेगा आपका बर्जर पेंट। उसके अलावा मेरे पास में है that would be Apollo tyre, same pattern है, बस थोड़ा सा नीचे की तरफ आने के बाद में राइज हुआ है, यहाँ भी काइंड ऑफ राउंडिंग बॉटम बन रहा है। यहाँ का जो अगर मैं लाइन दिखाता हूँ तो आपको समथिंग लाइक दैट, और अगर नीचे से लाइन ड्रॉ करेंगे so it will be something like that. यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसमें आपका this is coming around 383, so 383, और नीचे गिरता है तो ये आपका लगभग यहाँ बनेगा, सो आई वुड से 379 से लेकर 378। तो इसके ऊपर आपका बाय इनिशिएट होगा और इसको ब्रेक होने के बाद में आपका सेल इनिशिएट होगा अपोलो टायर के अंदर। इसके अलावा मैंने बिरला सॉफ्ट और जैसे मैंने कहा लुपिन और, और फार्मा को भी चूज किया था, तो उसको आप अपनी वॉच लिस्ट में रख लीजिएगा, उनमें भी अच्छी मूवमेंट है। और केनरा बैंक और एसबीआई को डेफिनेटली आपको रखना है, वहां पर भी आपको काफी अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। तो गाइज ये रहेगी हमारे एनालिसिस फॉर टुमारो। और जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then I take care, have a nice day, bye bye.